हर चीज का डुप्लीकेट आ चुका है मार्केट में, मतलब ऐसा लगता है ससुरा सेम ही तो है। हेलो एवरीवन, मैं हूं jayesh rajgor और स्वागत है आप सभी का इस नए इंटरेस्टिंग यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों हम पढ़ रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का ocm new syllabus और ये है चैप्टर नंबर सेवन। जी हां, consumer protection का लेक्चर नंबर वन। जी हां, एक इंटरेस्टिंग और महत्वपूर्ण वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे need and importance of consumer protection. क्या जरूरत है कंज्यूमर को प्रोटेक्शन की, क्या वाकई में आपके और मेरे जैसे कस्टमर्स को कहीं ना कहीं सुरक्षा की जरूरत है। कस्टमर तो किंग माना जाता है मार्केट का, बहुत पटेली है, कंज्यूमर के बिना तो सब कुछ चल ही नहीं सकता, कुछ भी नहीं चल सकता मार्केट के लिए। कंज्यूमर राजा होता है। कंज्यूमर जहां मतलब एकदम पसंद कर ले जिस चीज को ना, वही चीज बिकती है दोस्तों। लेकिन फिर भी अक्सर ये देखा जाता है कि इसी कंज्यूमर को ठगा जाता है। तो भाई ये ठगेश हैं कौन और इन लोगों को रोका कैसे जाए? consumer protection की इसीलिए जरूरत है क्योंकि कहीं ना कहीं इस देश में आज भी कंज्यूमर्स को बेवकूफ बनाया जा रहा है, माल प्रैक्टिसेस हो रही हैं और कहीं ना कहीं ऐसी ही चीजों को रोकने के लिए consumer protection की जरूरत है। आज का वीडियो जो है ये आपके और हमारे जैसे कंज्यूमर्स के बारे में ही है, उनके अधिकारों के बारे में, और ये समझने के लिए है कि क्यों जरूरी है consumer protection. चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जरूर से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, क्योंकि यहां आपको लगातार ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहेंगे। Also do join our Telegram channel Sky Education Official, बिना भूले ये ज्वाइन कर लीजिएगा। बीस हजार से भी ज्यादा स्टूडेंट्स ऑलरेडी यहां पर जुड़े हुए हैं, ढेर सारे पीडीएफ नोट्स, आईएमपी क्वेश्चंस यहां पर हमेशा अपडेट होते रहते हैं, तो जरूर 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 अपना प्यार बरकरार रखिए। You can also download our app Sky Education from playstore और यहां पर आपको सुपरस्टार बैच मिल जाएगा। एब्सोल्युटली फ्री बैच है इस साल के स्टूडेंट्स के लिए। सुपरस्टार बैच को ज्वाइन करने के लिए रिक्वेस्ट भेजिए, बैच कोड है सुपरस्टार 23। चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। दोस्तों सबसे पहले जान लेंगे भैया कंज्यूमर, कंज्यूमर जो है ना ये एक्चुअली में इतना महत्वपूर्ण क्यों है? तो भैया सबसे पहली बात निकल करके यही आती है कि consumers are the pillars of economic development. Pillar है भैया, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है? पिलर है, पिलर। क्या है? पिलर है, पिलर। याद रखिए दोस्तों, ये वो बंबू है जिस पे पूरे मार्केट का तंबू खड़ा है। कंज्यूमर का बंबू हट जाएगा ना तो भैया पूरा तंबू ढह जाएगा। याद रखिए दोस्तों, consumers are the most important pillars of the market. अगर कंज्यूमर्स ही नहीं है तो फिर कुछ भी नहीं है। कंज्यूमर होना और उनका अच्छे से ख्याल रखना ये जिम्मेदारी है मार्केट ओरिएंटेड सारे प्लेयर्स की, फिर वो बिजनेस हाउसेस हो, कॉर्पोरेट्स हो या व्यापारी हो, सभी को कंज्यूमर के बेनिफिट के लिए काम करना है, because they are the pillars of economic development in any country as the entire economy, क्या entire economy revolves around them. पूरी इकोनॉमी जो है इन्हीं के इर्द गिर्द घूमती है। This is what is the power of the consumer. दूसरी बात, in today's sellers market consumers have been cheated, इनके साथ चीटिंग हो रही है, exploited through price rise, Artificial scarcity, black marketing, मतलब ये सारे गोरख धंधे हो रहे हैं बॉस। एक तो यार भाव बढ़ाते हैं, भाव बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, प्राइस राइज। इसके अलावा आर्टिफिशियल स्केरसिटी, मतलब गुड्स हैं लेकिन वो लोग सप्लाई नहीं कर रहे हैं, गोडाउन में भर करके रख रहे हैं, जब और दाम बढ़ेगा तब सप्लाई करेंगे, तो ये आर्टिफिशियल स्केरसिटी है। ब्लैक मार्केटिंग कर रहे हैं यार, आ, कई चीजें जो उपलब्ध नहीं है आसानी से उनको डबल ट्रिपल दामों में बेचा जा रहा है, एमआरपी से भी ऊपर बेचा जा रहा है, ये है ब्लैक मार्केटिंग। इसके अलावा अडल्टरेशन एंड Misleading Advertising, कहीं ना कहीं खराब मिलावटी चीजों को बेचा जा रहा है और साथ ही साथ दोस्तों मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट्स दिखा करके बहकाया जा रहा है, फंसाया जा रहा है, ये सब हो रहा है कंज्यूमर के साथ। Every consumer should have adequate knowledge. हर कंज्यूमर को क्या होना चाहिए? पर्याप्त नॉलेज होना चाहिए उसके अधिकारों के बारे में, वो जानकारी होनी चाहिए उसको ज्यादा से ज्यादा चीजों के बारे में, of product and services regarding quality, quantity, price, standards etcetera to select the right product. उसको हर चीज की जानकारी होनी चाहिए। He should have adequate knowledge of product services regarding quality, quantity, price, standards etcetera to select the right product. त्याला सर्व प्रकारची माहिती असलीच पाहिजे। जर अबोध बालकासारखा जर वागला ना कंज्यूमर तर त्याची वाट लावून टाकतील हे। बहुत जरूरी है कि यार सभी चीजों की डिटेल्ड जानकारी हो, और डिटेल्ड जानकारी होगी तभी तो यार ग्राहक को उसका पूरा का पूरा 100% रिटर्न मिलेगा। प्रोडक्ट जो है वो उसके सेटिस्फैक्टरी नीड्स पर खरा उतरेगा, उसके नीड्स पर, और बहुत काम आएगा। तो ये तीन चीजें हैं जो बहुत जरूरी हैं, कंज्यूमर को हमेशा ये याद रखनी है। दोस्तों इसके अलावा अगर बात करें कि भाई नीड क्या है, what is the need and importance of consumer protection, तो याद रखिए generally safeguarding the rights and interest of consumers is known as consumer protection. Consumer protection क्या है यार? अधिकारों को और कंज्यूमर के इंटरेस्ट को बचाए रखना, इसी को कहते हैं consumer protection. दोस्तों ये क्यों जरूरी है? क्योंकि इसके अंदर क्या क्या है, it includes all the measures aimed at protecting the rights and interest of the consumer. इसकी खासियत ये है इसकी खासियत ये है कि यहां पर हम कंज्यूमर के अधिकारों को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, उसको अधिकार पूरी तरह से इस्तेमाल करने का मौका दे रहे हैं। इन मॉडर्न कॉम्पिटिटिव मार्केट, आज के इस कॉम्पिटिटिव मार्केट में consumer is regarded as the king of the market and hence consumer protection is required. तो ये तीन जो सिंपल से मुद्दे हैं, बड़े ही सिंपल हैं। सेफगार्ड होना ही चाहिए, सेफगार्डिंग होनी चाहिए राइट्स और आ, सारे कंज्यूमर के अधिकारों की। साथ ही साथ consumer protection का एम और मकसद भी है कि प्रोटेक्ट किया जाए राइट्स को, इसीलिए ये जरूरी है। चलिए आज के मुद्दे की ओर बढ़ते हैं। आज का क्वेश्चन जो है हमारा इसी विषय पर है। हमारा क्वेश्चन कहता है need and importance of consumer protection. Answer का नाम SMILe NUT, आंसर का नाम SMIle NUT, आंसर का नाम SMILe nut, smile nut, smile nut. जी हां दोस्तों, एस से Spurius Goods, एम से Misleading Advertising, malpractices of businessman, I से Ignorance, L से lack of information, N से need of participation of consumer, U से unorganised Consumers और T से Trusteeship। कुल मिलाकर के आठ पॉइंट्स हैं दोस्तों। Spurious goods, misleading advertising, malpractice of businessman, ignorance I से lack of information, need of participation of consumers, unorganized consumers and trusteeship। तो ये आठ ऐसे मुद्दे हैं जिनकी वजह से consumer protection की बहुत ज्यादा समाज में जरूरत पैदा होती है। Need and importance of consumer protection. चलिए हर पॉइंट को बारीकी से समझ लेते हैं दोस्तों। सबसे पहले पॉइंट की बात करें, Spurius Goods. भाई हर चीज का डुप्लीकेट आ चुका है मार्केट में, मतलब ऐसा लगता है ससुरा सेम ही तो है। कितने ऐसे प्रोडक्ट्स आजकल कॉपी बनने लगे हैं और मार्केट में एकदम खुली तरह से बिक रहे हैं। फिर वो एप्पल के प्रोडक्ट्स हों या शूज हों बड़े बड़े ब्रांड्स के, सभी पायरेटेड और कॉपीड वर्जन बनने लगे हैं। आप फर्क पहचान नहीं पाएंगे एज अ कंज्यूमर। ये हमारे साथ धोखा ही तो है। कई बार ऐसे कॉपीड या डुप्लीकेट चीजें भी हमें महंगे दामों में दे दी जाती हैं और हम खरीद लेते हैं ये सोचकर कि यार ये तो अच्छा दिख रहा है, ओरिजिनल ही है। There is increase in supply of duplicate products. It is not possible for an ordinary consumer to distinguish between a genuine product and its imitation. पता नहीं चलता है कि जेन्युइन है या इमिटेटेड है, कॉपी है। It is necessary to protect consumers from such exploitation by ensuring compliance with prescribed norms of quality and safety standards. तो consumer protection जो है इसका काम ही है कि सारे प्रिस्क्राइब्ड नॉर्म्स, सारे सेफ्टी मेजर्स कंज्यूमर को समझाए जाएं ताकि वो ऐसे स्प्यूरियस यानी डुप्लीकेट गुड्स से बच सके। दूसरे पॉइंट की बात करें, स्माइल के अंदर एम से आता है मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट। तो इसकी तो हमने कई बार बात की है दोस्तों। क्रीम लगा देते हैं एडवर्टीजमेंट में ऐसी कि चमचमाता रहता है चेहरा, इतना चमचमाता है ऐसा लगता है साला हेलोजन लगा के आए हैं। लेकिन दोस्तों कहीं ना कहीं ये मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट्स हैं। हम आप सब जानते हैं कि यार इतना कोई गोरा अचानक से नहीं हो जाएगा क्रीम लगा करके, लेकिन फिर भी ऐसे एडवर्टाइजमेंट्स दिखाए जाते हैं। Some businessman give misleading information about quality, safety and utility of the products. Consumers are misled by misleading advertisement. कहीं ना कहीं ये धोखा ही है। And do not know the real quality of advertised goods. A mechanism is needed to prevent misleading advertisements. तो कहीं ना कहीं जरूरी है कि एक ऐसा मैकेनिज्म हो जिससे ट्रू और फेयर एडवर्टाइजमेंट्स हो, कोई इलीगल या गलत तरीके से एडवर्टाइजमेंट्स करके लोगों को भ्रमित ना किया जाए, भटकाया ना जाए। तो एस और एम हमने देखा दोस्तों, एस से Spurius Goods और एम से मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट्स। एम से दूसरा पॉइंट निकल करके आता है दोस्तों, माल प्रैक्टिसेस ऑफ बिजनेसमैन, झोल झपाटा।
ये झोल तो बहुत होते हैं बॉस। ये जो बिजनेस हाउसेज हैं मॉडर्न डे वर्ल्ड में बहुत सारे बिजनेसमैन ये फ्रॉड करने लगे हैं। Fraudulent, unethical and monopolistic trade practices. कई बार तो वो वजन कांटे में झोल कर लेते हैं, हाँ हो गया है दो किलो, हाँ दो किलो हो गया, यहाँ साला रखा ही नहीं वजन, यहाँ रखा तो उतना तोला ही नहीं। ये सारे माल प्रैक्टिसेस जो हैं अक्सर देखे जाते हैं by businessman, lead to what, exploitation of consumers. इसी से एक्सप्लॉइटेशन जो है वो कंज्यूमर का होता रहता है। Many time consumers get defective also, inferior also and substandard goods and services. कई बार ऐसे फंसाया जाता है उन्हें, खराब प्रोडक्ट देकर के, इंफीरियर क्वालिटी का या कम या सबस्टैंडर्ड गुड्स देकर के। Certain measures are required to protect the consumers against such malpractices. तो जरूरी है कि consumer protection हो, इसी के जरिए हम क्रैक कर पाएंगे ऐसे फ्रॉड्स को, हम पकड़ पाएंगे ऐसे चोरियों को और सही कदम जो है उठा पाएंगे। अगली बात आती है Ignorance की। कंज्यूमर बेचारा अपनी जिंदगी में इतना व्यथित है, इतना व्यस्त है कि वो इग्नोरेंट भी कई बार ऐसी छोटी बड़ी चीजों के प्रति हो जाता है। इग्नोरेंट होने की वजह से वो कोई ठोस कदम नहीं उठा पाता, कोई सख्त स्ट्रिक्ट एक्शन नहीं ले पाता। Ignorance of consumers is the main cause of exploitation by business. Consumers in India are mostly ignorant about their rights. अधिकारों के बारे में पता ही नहीं है, मार्केट कंडीशंस पता नहीं है, प्राइस लेवल्स नहीं पता, एक्चुअल में क्या है, सब वही दुकान में बेच रहे हैं तो हमने ले लिया, हमने पूछा ही नहीं कि एक्चुअल में क्या है, and the product details as well. एक सिस्टम होना जरूरी है जो इन्हें प्रोटेक्ट करे फ्रॉम बिजनेस माल प्रैक्टिसेस। जब ऐसा प्रोटेक्शन मिलेगा तभी कंज्यूमर जागरूक होगा और नारा लगाएगा, जागो ग्राहक जागो। तो ये बहुत जरूरी है कि यार इग्नोरेंट ना रहे हम और जागरूक होकर के आगे बढ़े। SMILe NUT के अंदर एल से आता है Lack of information. जब इंफॉर्मेशन की कमी होती है ना, तभी स्पीड जो है वो धीमी होती है। याद रखिए, इंफॉर्मेशन आपके पास पर्याप्त होगी तो आप कभी फंसेंगे नहीं। इंफॉर्मेशन कम होने की वजह से आप फंस जाते हैं, बेवकूफ बन जाते हैं, आपके साथ गलत हो जाता है। तो ये नहीं होना चाहिए। It is very difficult to establish direct contact between consumer and manufacturer because consumers live in a dynamic and complex world. Consumer बिखरा हुआ है, अलग-अलग जगहों पर है, तो कंज्यूमर और मैन्युफैक्चरर का डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं हो पाता है because they are widely scattered, दूर दराज है। Today's markets are full of domestic as well as imported products. Therefore, it is very difficult to get correct and reliable information about the product before the purchase. तो आजकल तो हालांकि ऑनलाइन की वजह से थोड़ा आसान भी हुआ है, लेकिन फिर भी जेन्युइन कौन सा है और कौन सा फॉल्टी है वो पता लगाना थोड़ा ट्रिकी, थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कंज्यूमर के लिए, because lack है, इंफॉर्मेशन की कमी है। बढ़ते हैं आगे दोस्तों, अगला पॉइंट है एन से, नट के अंदर need of participation of consumers. It is noted that business organization take decisions which affect the consumers interest without consulting the consumer. मतलब ये बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस जब कंज्यूमर के हित में या जनहित में एक फैसला सुना देते हैं तो ये जरूरी है कि कंज्यूमर के ओपिनियंस, उनके डिस्कशंस तो होने चाहिए कंज्यूमर्स के साथ। कंज्यूमर का पार्टिसिपेशन डिसीजन मेकिंग में होगा तो अच्छी पॉलिसीज और बेहतर पॉलिसीज बना पाएंगे, डिसीजंस अच्छे ले पाएंगे। Only a strong consumer organisation can pressurize business organizations to allow consumer participation in the decision making process. Simple सी बात है, अगर एक स्ट्रॉन्ग ऐसी consumer protection संस्था है तो वो इन बड़े बड़े बिजनेस हाउसेस को प्रेशराइज कर पाएगी, उन्हें बोल पाएगी कि यार ऐसे हमारे हित के डिसीजन लीजिए, कुछ भी मनमानी मत कीजिए और पॉलिसीज के अकॉर्डिंग काम कीजिए, रूल्स और राइट्स के हिसाब से काम कीजिए। तो ये बात खास है, यहां पर नीड है पार्टिसिपेशन की कंज्यूमर के। हम पढ़ रहे हैं दोस्तों question need and importance of consumer protection, और आंसर का नाम जो है वो बड़ा ही सिंपल सा है, SMILe NUT. क्या नाम है? SMILe NUT. तो एन यू टी की बात करें यहां पर तो अब आपके सामने आता है अगला पॉइंट, यू से अनऑर्गेनाइज्ड कंज्यूमर। भैया हर कंज्यूमर कोई संस्था से तो जुड़ा हुआ नहीं है, हर कंज्यूमर बेचारा आ, किसी नेता के साथ तो जुड़ा हुआ नहीं है, कहीं ना कहीं अनऑर्गेनाइज्ड हैं, सब अलग थलग हैं, सबके मन में कुछ ना कुछ है कहने के लिए, लेकिन क्योंकि किसी संगठन के साथ जुड़े हुए नहीं है, दे डोंट डायरेक्टली एक्ट. किसी नगर सेवक के साथ या किसी एमएलए एमपी के साथ हर किसी की तो पहचान नहीं है। कहीं ना कहीं दोस्तों ये जो अनऑर्गेनाइज्ड कंज्यूमर है ये सोचता है जाने दो कौन मगजमारी में पड़े, छोड़ो यार झमेला, कुछ खराब आ गया तो आ गया, अगली बार कहीं और से खरीद लेंगे। और इसीलिए ये अनऑर्गेनाइज्ड कंज्यूमर जो है ये उतना अच्छे से एक्ट नहीं कर पाता। Consumers are widely scattered and are not organised. On the other hand sellers are in better position than the consumer. इनकी संस्थाएं हैं, इनके ऑर्गेनाइजेशन है, इनके ग्रुप हैं सेलर्स के। Consumers are under the influence of businessman and individual consumer can not fight against these powerful sellers. और इसीलिए फायदा उठा लिया जाता है यू से अनऑर्गेनाइज्ड होने का। उम्मीद करता हूं समझा होगा आपको। आखिरी पॉइंट की बात करें तो यह है Trusteeship. Trusteeship गांधीयन फिलोसॉफी पे है, हमेशा याद रखिएगा। गांधी जी की ही आइडियोलॉजी थी कि यार बिजनेसमैन तो बहुत बिजनेस कर रहे हैं, बहुत अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं, कंज्यूमर्स से कमा रहे हैं, सोसाइटी से कमा रहे हैं, तो ये एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। पिछले चैप्टर में भी हमने पढ़ा, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो समाज के बेनिफिट के लिए एज ट्रस्टीज एक्ट करें और ट्रस्टीज की तरह वो छोटे तबके का, कंज्यूमर्स का फायदा और हित देख करके काम करें। तो ये होती है trusteeship. Yes, businessman are trustees of the society's wealth, therefore they should use this wealth for the benefit of the people. उम्मीद करता हूं दोस्तों सभी आठ पॉइंट आपको समझ आए होंगे। आज का हमारा answer need and importance of consumer protection.
कुल मिलाकर के आठ पॉइंट का आंसर है दोस्तों। आठ पॉइंट को याद करने के लिए हमारा कीवर्ड है SMILe NUT. SMILe NUT में spurious goods, misleading advertising, malpractices of businessman, ignorance, L से lack of information, N से need of participation of consumers, इसके अलावा यू से Unorganised Consumers और टी से Trusteeship. तो कुल मिलाकर के आठ पॉइंट्स है, जरूर लिख करके नोट डाउन कीजिएगा। हम ऐसे ही वीडियोस लगातार आपके लिए लेकर आते रहेंगे। आप जरूर अपना चैनल पर प्यार बरकरार रखिए और यहां तक वीडियो को देखा है तो जरूर लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स तक शेयर कीजिएगा। हम मिलेंगे फिर एक बार कुछ और नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए do like, share and subscribe.